इंडिया आज के डेट में चाइना को ओवर टेक कर गया है क्या आप लोग चाहते हैं कि इसको लेकर कोई एक बिल बनाया जाए जनसंख्या नियंत्रन तो आर्थिक प्रग्रदी के साथ अपने आप कम होते जाती है जिस रेट में हमारी जनसंख्या बढ़ी पचास साल पहले उससे बहुत कम हमारी आज गती पर बढ़ रही है तो जनसंख्या के लिए इलाज तो ही की है वो है कि तो आपकी जो आर्थिक प्रग्रदी है उसकी दर को दस प्रतिशत प्रतिवश्क करनी चाहिए जब तक आपके जो आर्थ प्रणाली है वो अनुकूल नहीं है तो लोग क्या करेंगे अपने बच्चों को ही बच्चा पैदा करके उनको नौकरी में लगाएंगे या अपने खेती में लगा देंगे तो मैं कहता हूं कि जब लगता है सब मारी देश के लोगों को कि बच्चों को पढ़ाना भी आसान होगा उनको नौकरी मिलना भी आसान होगा तो अपने आप लोग परिवार नियोजन करते रहेंगे तो इनकी जबरदर्स्ती करने के लिए कोई जड़त नहीं है और ये चिल्ता करके कि ज़्यादा है इसको रोकना चाहिए कोई सरकार नहीं रोक पाएगी और आप जानते हैं कि इंद्रा गांदी ने बड़ी पटोर तरीके से प्रयास की और उसकी हालत क्या हुई सक्तेपाल मलीक को सीबी आई ने बुलाया है सर इस मामले पर क्या कहेंगे कुछ लोग कह रहे हैं पॉलिटिकल पार्टिया की ये टार्गेट किया जा रहा है सक्तेपाल मलीक ने जिस तरीके सिप्दान मंदी को लेकर बोला था वो बहादर आदमी है और वो सीबी आई की हर सवाल पर जवाब दे सकते हैं ये उनको नहीं बुलाई है उनके एक जो एक अपराद के जांच चल रही थी उसके संबन में उनको पास जानकारी है उसके लिए बुलाया गया तो इससे अभी हम ये नहीं कह सकते हैं कि क्योंकि उन्होंने बयान दिया इसलिए इसको बुलाए गया इसके कोई संबन नहीं है नितिश कुमार तो मैं बहुत पुराना दोस्त है जेपी मुव्मेंट के टाइम से तो मैं ना कैसे कैसे करता है आपको लगता है कि नितिश कुमार चैलेंज कर पाएंगे 24 में उनकी मर्जी है उन्होंने कभी ने मुझसे का कि मैं करने चाहता हूं तो मैं क्यों अभी वह बयान देंगो तो पूछे विना आज मैंने टाइम मांगा तो मुझे टाइम देंगे जो कुछ और व्यस्त नहीं है तो हम उनसे मिलेंगे और उनसे सीधा पूछेंगे डारेक्ट आप ये बात है मैं भूजूंगा कि आपको इंट्रेस्ट है कि अगरे कि